पॉर्स्ट ओपॉल हैपी संक्रान टु यू और आज का हमारा प्लाइन बन रहा है पाउना डैम जानेगा तो और मैं हर टाइम हमारा प्लाइन बन रहा है और मैं सोलो रैडी करता हूँ बट आधित लग गई अभी उस चीज़ की लेकिन उससे पहले मैं आप लोगो को खुछ कि मतला जब हम लोग कॉलेज में थे तो हम लोगों ने मकर संग्रांद कैसे सेलिबरेट की थी उसका बस एक छोटा सा गिलिम्स देख लो तो 3,2,1 डैने बटे यह, जूटाजग्ग्णार पीछाल झाओ जाओ ओ जिछयो यह सदिख घीजान आथ मैंना यह अरे जिछ धसे ज़िए ऑनात्य विए अरे जीर сवान मैं हन्याख फीचowser उसPटेंग्डूर वर्यूचरा जा से मनने आज़ए नहीं ब्लेटेश सरफेंदी उसक् तो अभी हम लोगे जो फॉर्स्ट टोल है उसे क्रॉस करने के बाद कहा टर्न लेना है मैं आपको बताता हूं पार्मना डैम के लिए इसे तो गूगल अंटी है अपने साथ है और मैं जब मैंने वाटसप और इंस्टाग्राम पे जो स्टेटस डाला था रात को ट्रैवल का व है कैमेरा एक है और गोपरो के कुछ बैटरीज और जो भी रिक्वाइट चीज़ है वाल एट वगरा तो इस आल थिंग्स आर वेरी नेसेसरी पॉर में एट लिस्ट और टू लिटर ऑफ बॉटल पानी किया बाई पानी किया अभी यहां जो एक टाइवर्जन दिख रहा है इसके ओपर जो लिखा हुआ है ना मुंबई पाता नहीं क्या है वहां से अपने को अंदर लेना है अभी यहां से सिधा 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 चलने का है और यहां पर बहुत ऐसा लब गाव टाइप बोल सकते है एरिया है काफी क्राउडेड रहता है इदर का अनन है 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 चलने है इस बाहुत जगह पर एसे फूलो का यह है क्या बोलते है को मेरे को वर्ड याद नहीं आ रहा है विट फूलों की खेती की जाती है ताके उसको बेच सके बार जाके और रोड की कि रोड की कंडिशन दिखा रहे यह तो मेरे नाक में पूरा का पूरा एक किलो मिट्टी भर देगा कि पाई साब कि है कि और है कि और ऐसा ही रास्ता कम से कम सेवें टो एट किलो मेटर का इतना इस खरब रास्ता है but वाट एक एक बात अच्छी एगि वह खड़कवासला डाइंसे तो बहुत सुन्दर है पॉपनट है बहुत सुने रहे हैं मतलब इतना रस्ता कर अधिक अच्छा मिल रहे है न कोई तिकत नहीं और यह ब्रीज नहीं और एक इसके बाद एक ब्रीज आता है तो जब वह ब्रीज आएगा ना मतलब वह क्रॉस होगा तो उसके बाद थोड़ा सुकून वाला रास्ते तब तक यह रास्ते के तो मतलब मुझे लग रहे है कि एक बार बानक है भूल गए कि इसको अभी वापिस ठीक भी करना है ओके तो अभी यहां से अपने को उपर की तरफ नहीं नीचे की तरफ जाना है अब गोगल अंटी बोलनी चाहिए ते कि बोल नहीं रही है पता नहीं क्यों अब कर यहां से जा रहे है अब है अब शाबास अब लुक के अट ड़ ब्यूटिफुल व्यूव कितुना बड़ा पहाड यार सही में वाव मुझे थोड़ा सामने ध्यान भी देना होगा ऐसे पहाड भी नहीं देखनी चाहिए बीच में और यह कंटिनियूस मतलब जब तक हम लोग टैम तक पहुच रहे हैं तो ऐसा ही रास्ता है तो इस मास देखता मतलब शांती वाली राइड है तो इस ब्रिच के मैं बात कर रहा था इतना सही दिख रहा है यार यह दोनों तरफ सही है मतलब इस तरफ और उस तरफ दोनों तरफ बहुत ही सही है एक फोटो निकल लेता हूं मैं यहां पर इस रियली ओसम अब अब एक सेक्ट आपको सामने दिख रहा है वह पवना डैम और इसका और एक साइड है जहां पर हम लोग जाएंगे यह थोड़ा रोड़ खरब हो चुका है वाट डैट सो ओके हम उसके दूसरे साइड पर भी जाएंगे बस यहां से देखते हैं अगर और नजदिक जा पाते हैं या नहीं दूसरी जो जगह है वह एक्चुली कैम्पिन के लिए है वहां पर अच्छे खासे से ग्राउंड मेंटेन के हुआ है एसे पूरा प्रॉपर एक ते अंदर मुझे नहीं लगता जाने की पर्मिशन है और अगर आप लोगों को जाना ही है तो देख उदर पर हेड बारस विर और बो जाने तो मुझे नहीं पता क्या है उन्हीं पूरा नहीं पढ़ा हूं बट आप इस आउग पहर फुड नहीं पाद गर्गा अग बात दूसरे साड पर जाते है अम लोग तो बॉकर खरो दूसरे साड पर जाते है आम लोग घ्यार्णी कि अन्राइड नहीं गर एक् वह मज़े ही मज़े है पैनियर्स में सामान सब मिक्स हो रहा हो गो जब हम पैनियर्स को लेंगे सॉरी पॉर दर्टी पॉर्स्ट अपर एक 360 व्यू पॉर्स्ट अपर एक 360 व्यू फाउना डैम फाइनली कैसे देसे करके पानी तक तो पहुच गए वाउ लेकिन जिस वे से मैं नीचे आया हूना वह अलग है वाई यह जिन देखो रहा हूना इसके बाजक्पों में याना था क्या है कुछ तो शे कर आपको जिस कर एक तास्क बज़ाग जाकर एक बज़ा दूबि को अब को बज़ा इस फाले कर देड़े मैंिक्सिम्म इस पानी जाना चार्शिक कर रहा हूं है okay that's it again one 360 view that's my bike hope you guys like this new artwork that i did on my bike अभी हम लोग करेंगे लंच कते भूख लगे वाई अधिनली टिफिन जिसमें एक हीटर भी है आज कुछ नाया नहीं है बस खाली रोटी सबजी ही है सबजी क्या है okay it's capsicum विसी दाख खाना खाने के बाद ही मिलता हूँ वाई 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 तो मैंने यहां पर बेटके खाना खाया थोड़ा अच्छा भी थी इसलिए यहां पर जाता तो शायद वो लोग आ जाते और इस तरफ जो यलो यलो दिखेगा आपको वो डैम की वॉल है जो यहां से भी दिख रही है और क्या पंजियों के आवा जा रही थी है यहां से मतलब बहुत सही फीलिंग आई धूब भी है थोड़ी बट इस ओके अभी अभी जाने का वक्त आ गया है जाते वक का रास्ता नहीं बताऊंगा लेकिन सिर्फ पाउना डैम नहीं अभी आम लोग कसरसाई डैम भी जाएंगे जो अगर आप लोग देख सकते हूं 28 किलोमेटर सी है कि यस नाव और कुछ तो यह गंटा लगेगा मुझे वहां प्रपोस्ट में में यस आई कें दू दिस लेट स्टाड़ और यह जो सेकेंड वाले डैम पे जा रहे है वह एक्चुली आइडिया कैसे आया मेरे एक बहुत ओल्ड स्कूल फ्रेंड है तो मैं उसके ऐसे है फोटो में मैंने पूछा भाई कहां पर है और वो मेरे लोकेशन से तो 16 किलोमेटर था फिर मैंने चेक किया पाउना डैम से कितना है तो अगे 30 किलोमेटर मैंने सुचा भाई लगे हाथ दोनों कवर हो रहे हैं तो क्यूं नहीं और वैसे भी आगे बड़ी वाली राइड प्लैन करनी और ऐसे ओफ रोड नहीं मिलेगा मेरे को वापिस तो मैंने का चलो यार उसे ही फाइनल करते हैं मैं अक्चली सोच रहा था कि उसे भी इस राइड पर बुलाओ बट फिर यार मुझे नहीं मुझे नहीं लग रहा था कि वह इतना कर पाएगी मैंने कहा जाने द है इतना अजय कोवा कि यह सांवेटल के अब हो जबाएड पीरसी नहीं दनुना मुझे गुनदेखा हुएड है मुझे के उसे भी बुलवाय को आव कि प्लम के उसभड़ कीया मत्यार है मतलों है च हैतना के लेड़ना जऱ् है इतना मदें वोगो कोई है स्वानी आदे कोके अधो है ऊथ यहां आपने कु शायद अन्न जाना को अगैन ओड रोड इन साथ 300 meters, turn left. वागा हाल, left. 100 meters, sharp right. 100 meters, sharp right. और कोई रास्ता है भी नहीं वेशे यह जो इंजीन का आवाज आ रहा है वो काफी फीट हो गहे है किसल पिकामे बिच में तिसके घरब के है mheim जांद मार मैंतों दूईगा यहां वे जतना है एंगा शाद में सित만 कर दो अज्मान एंगारर जे प्रबन के जोइन भशेवार में बड़elle क defensive पर्तृर में एक से जारी लिए ब में संस्टीन हम एक कोमारी और खाली टिफिन है न वो ज्यादा बज रहा है कि यहां पर व्यू काफी अच्छा है एस कंपेर्ट तो जहां पर मैं रुका था और वो जो सामने दिख रहा है आपको जूम करते हैं यह वाला स्पोट तो वो है डैम और यहांपर यहँआ वो बोर्टिंग बेटिंग हो रही है बहुाँ उदर मेरे को दो दो बाइक पर लटके और बजर में और रहें багखा चाहार लेते हैं उन्हा और बोम आध्य वहलेन वह बैह संदर भी so that's it so if you so if you like this video then hit like and do subscribe my youtube channel that's my bike over there so i'm going to wait here for few minutes after that i'll leave so far so good bye bye see you in the next video that i will be uploading very soon